राजस्थान में लोकसभा चुनाव से पहले एक बड़ा उलटफेर देखने को मिल सकता है। अक्सर सुर्खियों में रहने वाले नागौर के खींवसर से विधायक और आरएलपी प्रमुख हनुमान बेनीवाल को लेकर चर्चाओं का बाजार गर्म है। वहीं इन चर्चाओं को भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी के एक बयान ने और बल दे दिया है। दरअसल विधानसभा चुनाव में तीसरी शक्ति का दावा करने वाली हनुमान बेनीवाल की पार्टी आरएलपी सिर्फ एक सीट पर सिमट कर रह गई है। इसके बाद हनुमान बेनीवाल ने भी लोकसभा चुनाव भी अकेले ही लड़ने का फैसला कर लिया है। लेकिन पिछले दिनों अचानक से हनुमान बेनीवाल की सुरक्षा बढ़ाए जाने के बाद प्रदेश में सियासी चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया है। सोशल मीडिया पर यहां तक दावा किया जाने लगा कि हनुमान बेनीवाल अपनी राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी का विलय भाजपा में कर सकते हैं। तो वहीं कुछ यूजर्स का कहना है कि लोकसभा चुनाव में हनुमान बेनीवाल और भाजपा दोनों को एक दूसरे की जरूरत है, लिहाजा ऐसे में एक बार फिर से हनुमान बेनीवाल की एनडीए में वापसी हो सकती है। विधानसभा चुनाव से पहले भी भाजपा और हनुमान बेनीवाल के बीच गठबंधन को लेकर चर्चा हुई थी, लेकिन बात नहीं बनी थी। इसके बाद अब लोकसभा चुनाव से पहले बेनीवाल घर वापसी कर सकते हैं। हालांकि उनकी घर वापसी किस रूप में होगी ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा। आपको बता दें कि साल 2019 के लोकसभा चुनाव में भी भाजपा का हनुमान बेनीवाल के साथ गठबंधन हुआ था। भाजपा ने बेनीवाल के लिए नागौर लोकसभा सीट छोड़ी थी, जिस पर बेनीवाल ने 6 लाख से ज्यादा मतों से जीत हासिल की थी।